नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे RG support boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप लोग Chrome Browser का नोटिफिकेशन बंद करना चाहते हो तो कैसे बंद कर सक, कर सकते हो, वो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर, वहां पर आप लोगों को अच्छी तरीके से समझा देता हूँ। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग क्रोम का नोटिफिकेशन बंद करना चाहते हो तो कैसे बंद कर सकते हो, वो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स के अंदर आना है और यहाँ पर आपको आ जाना है नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में, और यहाँ पर आने के बाद ऐप नोटिफिकेशन मैनेजमेंट के अंदर आपको आना है। लोडिंग चलेगी और यहाँ पर आपके जितने भी ऐप्स होंगे वो सारे लोड होकर के आ जाते हैं। तो अब आपको यहाँ पर क्रोम ढूंढना है कहाँ पर, तो ये देख सकते हो क्रोम है, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो आप जब आपका ये ऑन रहेगा तो कुछ इस तरीके से ऑन रहेगा, यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा इसका नोटिफिकेशंस। तो अब आपको इसको अगर बंद करना है तो आपको यहाँ पर अलग अलग सेटिंग्स मिलती है, जिसमें कि आप यहाँ पे देख सकते हो फ्लोटिंग में जब भी आप मान लीजिए कोई अगर आर्टिकल वगैरह आता है, कोई नोटिफिकेशन आता है ब्राउज़र की तरफ से, तो आपको यहाँ पर इस तरीके से ऊपर साइड में एक नोटिफिकेशन आ जाता है कि ये मैसेज आ चुका है, स्क्रीन पे एक पॉपअप सा आता है, और एक होता है जो लॉक स्क्रीन पर आपको दिखता रहता है। तो अगर आप इनमें से कोई बंद करना चाहो तो बंद कर सकते हो। और इसके बाद यहाँ पर ब्राउज़र का नोटिफिकेशन आना चाहिए, उसको आप कर सकते हो। कंप्लीट डाउनलोड का आना चाहिए, जब कोई डाउनलोड पे लगाते हो डाउनलोड कंप्लीट कंप्लीट हो जाएगा, उसका नोटिफिकेशन आना चाहिए। और जैसे कंटेंट सजेशन का हो गया, एक्टिव डाउनलोड का हो गया, और भी बहुत सारी सेटिंग्स आप देख सकते हो। तो यहाँ पर ये यहाँ पर अगर आप किसी एक साइट का अगर आपको बंद करना तो उस साइट का आप नोटिफिकेशन बंद कर सकते हो। आप देख सकते हो बहुत सारी यहाँ पर आपको साइट्स देखने के लिए मिल जाएंगी, जिसका आपको बंद करना है उसका बंद कर सकते हो। और अभी मान लीजिए यहाँ पर अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो उसके बाद क्या होगा कि आप किसी भी वेबसाइट का या किसी भी ब्राउज़र का कोई भी आपको नोटिफिकेशन नहीं आएगा, यहाँ पर क्रोम का ही नोटिफिकेशन बंद हो जाता है, आप कुछ भी आपको नोटिफिकेशन नहीं आएगा Chrome Browser की तरफ से। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक करके हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके।